नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, ये हमारा 29 दिसंबर, ये पेपर हमारा कौन सा है, 29 दिसंबर, 29 दिसंबर 2022 का जो सेकंड शिफ्ट का पेपर है, जिसमें मैथ के जितने भी क्वेश्चन हैं हम इस वीडियो में करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 31 दे रखा है। इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र और समाज शास्त्र की वीडियो बना चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला दे रखा है, यदि दो सही एक बट्टे चार और एक सही दो बट्टे तीन के अंतर के तीन बट्टे चार को तीन सही एक बट्टे चार के दो बट्टे तीन में से घटाया जाता है तो परिणाम है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर कौन सा होने वाला है? इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर इकतीस का ऑप्शन नंबर चौथा होने वाला है, यानी सही आंसर तिरासी सही सॉरी तिरासी बट्टे अड़तालीस होने वाला है। साथियों, इन सभी क्वेश्चनों के हम जो सॉल्यूशन हैं कल आपको बोर्ड पर बताएंगे, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जब हम वीडियो बनाएंगे तो आपके पास में नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस दे रखा है, यदि नौ से संख्या चौवन बत्तीस एक्स सात विभाजित है तो एक्स के स्थान पर क्या आएगा, कौन सा अंक आएगा। तो साथियों, ये सवाल सॉल्व करने से पहले इन सभी को जोड़ लेते हैं, यानी योग कर लेंगे इन सभी का। तो ये हो जाएगा five plus four plus three plus two plus x और प्लस सेवन। ये कितने से हम करेंगे, यानी नौ से डिवाइड हो जाएगा। ये पूरी संख्या योग का, ये जो हमारा योग आएगा वो नौ से डिवाइड हो जाएगा, तो ये पूरी संख्या नौ से भी डिवाइड हो जाएगी। तो ये कितना करते हैं, कितना हो जाएगा, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो चौदह, चौदह और सात, चौदह प्लस सात और प्लस एक्स, ये कितना हो जाएगा, सात इक्कीस, इक्कीस प्लस एक्स ये हो जाएगा। नौ से हम डिवाइड करेंगे इसे, कितने से करेंगे, नौ से, नौ से करेंगे, नौ नौ दूनी अठारह और नौ तिया सत्ताईस होते हैं, यानी अठारह भी नहीं है, सत्ताईस आएगा। सत्ताईस लाने के लिए हमें कितना, यानी सिक्स और जोड़ना पड़ेगा, यानी एक्स की जगह पर जब हमारा सत्ताईस होगा, जब ये पूरी संख्या नौ से डिवाइड होगी, यानी एक्स की जगह पर कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। हमें एक्स का ही मान पूछा था। आगे देख लेते हैं, यहाँ पे देखो ये यहाँ पे सिक्स आएगा, यानी ये संख्या हो जाएगी five four three two six seven, ये एक्स की जगह पर सिक्स आ जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतीस, तैतीस में ये सवाल दे रखा है, इसका सही आंसर क्या होगा? इसको सवाल को हम कल बोर्ड पे बताएंगे। तैतीस का सही ऑप्शन क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी बारह आंसर आएगा। आप सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो में कोई दिक्कत आती है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। ये सवाल दे रखा है, इसका अंडर रूट ज्ञात करना है, यानी वर्गमूल ज्ञात करना है। तो इसका करेंगे क्या, जैसे अंडर रूट है हमारा ये zero point zero zero four zero nine six, तो ये दशमलव हटाएंगे तो ये आ जाएगा वन एक दो तीन चार पाँच छः जीरो आ जाएंगे। ये कितने का वर्ग है ये साथियों, ये हो जाएगा आपका कितने का, चौंसठ का वर्ग हो जाएगा। और नीचे कितने का वर्ग हो जाएगा ये आपको साथियों एक हज़ार का वर्ग हो जाएगा। तो वर्ग से ये आपका अंडर रूट घट जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका चौंसठ बट्टे एक हज़ार। एक हज़ार का यहाँ से इसमें डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा आपका दशमलव जीरो सिक्स फोर, यही हो जाएगा। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न भिन्न में से कौन सी भिन्न सात बट्टे आठ से कम तथा एक बट्टे तीन से अधिक है? यानी कौन सी भिन्न सात बट्टे आठ से कम, यानी सात बट्टे आठ से कम, यानी मानी कौन सी भिन्न है इनमें से हमने एक्स मान ली, तथा तथा एक बट्टे तीन से अधिक है, यानी एक बट्टे तीन से अधिक है। तो इसे सॉल्व करेंगे, इसे सॉल्व करने पे कौन सा सही आंसर आएगा, इसका सही आंसर आने वाला है सत्रह बट्टे चौबीस। साथियों अगर आपको कोई वीडियो में दिक्कत आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये दे रखा है, त्रिभुज एबीसी और त्रिभुज एडीबी में कोण सी और कोण डी इक्वल टू नब्बे है तथा BC equal to AD है, तब निम्नलिखित सर्वांग सम संख्याएं नियत हैं। तो त्रिभुज एबीडी में त्रिभुज बीएसी का मान ज्ञात कीजिए। तो इसमें चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है सॉल्व करने पर। छत्तीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी आर एच एस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस पूछा गया है, त्रिभुज एबीसी में भुजा बीसी को डी तक बढ़ाया गया है, बीसी तथा बीसी पर एक बिंदु ई इस प्रकार है कि AC A AC equal to AE है, तो त्रिभुज E A B equal to बत्तीस डिग्री तथा त्रिभुज A C D equal to एक सौ पच्चीस डिग्री है तो ए बी सी की माप ज्ञात कीजिए। साथियों मैं कोशिश करता हूँ इस सवाल को सॉल्व करने की, नहीं तो मैं कल बोर्ड पर ही बताऊंगा। ये है आपका, ये हमें ए दे रखा है और ये बी और सी, यानी ये आपका यहाँ से बढ़ाया गया है, डी पॉइंट यहाँ पर है, और बी सी पर यानी बी बी सी पर एक बिंदु ई है, कुछ गड़बड़ दे रखा है इसमें। बी सी को डी तक बढ़ाया जाता है, बी सी को कहाँ तक, डी तक बढ़ाया जाता है। इसको हम कल बोर्ड पे बताएंगे। इसका सही आंसर मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी बत्तीस डिग्री आएगा। आप सॉल्व कीजिए, अगर नहीं होता है तो हमको बताइएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस दे रखा है, त्रिभुज एबीसी की भुजाएं ए सी, ए बी तथा ए सी को क्रमशः बी और ई तक बढ़ाया जाता है तो कोण D B C E C B समद्विभाजित ओ पर मिलते हैं तथा B O C equal to पिचासी डिग्री है तो त्रिभुज बी ए सी की माप ज्ञात कीजिए। अड़तीस का सही आंसर कौन सा होगा? अड़तीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी दस डिग्री। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में दे रखा है किसी कोण की माप उसके संपूरक कोण की माप की दुगुनी है तब उसकी माप है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। उनतालीस का सही आंसर एक सौ बीस आएगा, एक सौ बीस डिग्री। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस है, आठ फलक और बारह शीट्स, आठ फलक और बारह शीट्सों वाले एक बहुफलक के किनारे होते हैं। किनारे पूछे गए हैं, ये खाली स्थान दे रखा है, खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर चालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी अठारह, ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, इकतालीस में पूछा गया है, एक आयताकार कमरे में फर्श पर एक सौ पच्चीस रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से टाइल लगाई गई हैं, इनकी लागत चार हजार है। कितनी है इनकी लागत? चार हजार है। यदि फर्श की लंबाई आठ मीटर है तो उसकी चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो इसकी चौड़ाई के लिए चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होने वाला है इकतालीस का ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी चार मीटर होगी। आप इस सवाल को सभी को सॉल्व कर लेना, मैं इस वीडियो में सभी के आंसर बता रहा हूं। अगला क्वेश्चन नंबर बयालीस, किसी वृत्ताकार पथ की आंतरिक और बाहरी त्रिज्याएं क्रमशः इक्कीस मीटर और अट्ठाईस मीटर हैं तो रुपए पाँच, पाँच रुपये प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इस पथ को समतल कराने की लागत, पाई का मान दे रखा है बाईस बट्टे सात, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर क्या होगा, यानी समतल की लागत कितनी होगी। बयालीस का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी तिरपन सौ नब्बे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतालीस, तैतालीस चार ऑप्शन, तैतालीस में पूछा है लंबाई दो मीटर, चौड़ाई एक मीटर और ऊंचाई जीरो पॉइंट पाँच मीटर वाले एक बक्से में जीरो पॉइंट दो मीटर लंबाई, जीरो पॉइंट चार मीटर चौड़ाई और जीरो पॉइंट पाँच मीटर ऊंचाई वाले अधिकतम कितने बक्स रखे रखे जा सकते हैं। ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी पच्चीस पच्चीस बक्से रखे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस, संख्याएं <coughs> सॉरी एक से लेकर पचास तक में से एक संख्या को यादृच्छिक रूप से चुना जाता है, इनके सॉरी इसके एक अभाज्य संख्या होने की प्रायिकता, यानी प्रायिकता पूछी गई है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। चौवालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी जीरो पॉइंट थ्री प्रायिकता होगी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, पैंतालीस पूछा गया है आंकड़ों एक दो तीन तीन दो पाँच छः दो दो एक चार छः छः पाँच की माध्यम माध्यक बहुलक तथा परिसर का माध्य है, ये पूछा गया है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। पैंतालीस का सही आंसर क्या होगा? पैंतालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी माध्य होगा दस बट्टे तीन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियालीस, छियालीस पूछा गया यदि तीन बट्टे चार एक्स माइनस पाँच बट्टे छः वाई का स्क्वायर इक्वल टू नौ बट्टे सोलह x square plus A y square plus B x y है तो ए माइनस बी का मान है, इसमें ए माइनस बी का मान पूछा है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी पैंतीस बट्टे अठारह। अगला क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, सैंतालीस में पूछा गया यदि एक्स माइनस वाई का पचास परसेंट और एक्स प्लस वाई के तीस परसेंट के बराबर है तो एक्स का कितना परसेंट वाई के है, ये पूछा गया है। तो ये होगा आपका एक्स माइनस वाई का पचास परसेंट और एक्स प्लस वाई का तीस परसेंट के बराबर है, तीस परसेंट के बराबर है। तो ये परसेंट से सौ से सौ खत्म हो जाएंगे, जीरो से जीरो खत्म हो जाएगा और ये पाँच का डिवाइड करेंगे, इसमें पाँच का इंटू करेंगे, पाँच एक्स माइनस के पाँच वाई इक्वल टू तीन एक्स प्लस के तीन वाई। तो इसे इधर को लाएंगे, ये हो जाएगा तीन दो पाँच इधर आएगा दो एक्स और इसे इधर को लेके जाएंगे, ये हो जाएगा पाँच और तीन कितना हो जाएगा आठ एक्स आठ वाई। तो एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, यानी ये हट जाएगा चार, यानी एक्स बट्टे वाई हो जाएगा चार बट्टे एक, यानी एक्स का कितना प्रतिशत वाई है, एक्स बट्टे वाई, तो चार बट्टे एक, एक्स और वाई का मान इसमें दे रखा है, तो ये कितना हो जाएगा, यानी तीन, तीन है हो जाएगा। तो ये वाई का मान पूछा गया एक बट्टे चार, तो यानी ये हो जाएगा आपका पच्चीस परसेंट, ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, अड़तालीस पूछा है, ये सवाल दे रखा है अड़तालीस का मान लीजिए, ये संख्या दे रखी है, इसे सॉल्व करने बी का मान दे रखा है ये, और ये दे रखा है, इसे सॉल्व करने पर और कौन सा ऑप्शन सही होगा। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको छांटना है। अड़तालीस का सही आंसर क्या होगा? अड़तालीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी नौ आंसर आएगा इसका, कितना आएगा नौ। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचास, उनचास पूछा गया है x plus y equal to one, x square plus y square equal to इकतालीस है, तो एक बट्टे एक्स प्लस एक बट्टे वाई का मान ज्ञात कीजिए। तो देखते हैं इसे सॉल्व करके, यानी x plus y equal to one रखना है हमें, और x square plus y square equal to इकतालीस। ऐसी कौन सी संख्या है जो एक्स और वाई का मान रखने पर एक हो जाए और एक्स स्क्वायर और प्लस वाई का यानी एक्स का मान क्या, क्या रखें और वाई का मान क्या रखें जो इकतालीस आ जाए। तो कितना हो जाएगा आठ आठ चौंसठ, आठ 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 नहीं रख सकते हैं इसमें, पचम पच्चीस, पाँच माइनस चार, एक हो जाएगा पचम पच्चीस और सोलह, इकतालीस, हाँ सही है। यानी हम x बराबर पाँच और y बराबर माइनस एक रखते हैं, माइनस चार, y बराबर कितना रखते हैं माइनस के चार रख के देखते हैं। तो x minus y equal to कितना हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, यानी चार पाँच माइनस के चार इक्वल टू कितना हो जाएगा एक हो जाएगा। और ये रख के देखते हैं हम, एक्स स्क्वायर की जगह पर कर रहे हैं पाँच का स्क्वायर प्लस माइनस के चार का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा पच्चीस प्लस के सोलह, ये हो जाएगा इकतालीस। तो हमारा सही है, यानी एक बट्टे एक्स, एक्स और वाई का मान रखते हैं, एक बट्टे एक्स प्लस एक बट्टे वाई हमें दे रखा है, तो रख के देखते हैं। एक्स का मान एक बट्टे पाँच प्लस एक बट्टे माइनस चार, माइनस चार रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा आपका माइनस के बीस और चार प्लस के पाँच, चार माइनस के पाँच आ जाएगा, ये प्लस होगा तो ये हो जाएगा आपका एक बट्टे माइनस के बीस, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, उनचास का सही ऑप्शन नंबर तीसरा आ जाएगा, यानी माइनस के एक बट्टे बीस आएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास, पचास दे रखा है, दस एक्स ये दे रखा है, तो, तो पाँच एक्स प्लस दो बट्टे छः का मान ज्ञात कीजिए। तो ज्ञात करेंगे, कैसे ज्ञात करेंगे, ये दे रखा है हमें सवाल, इसका इंटू करना है इसमें, इसका इंटू इसमें, इसका इंटू इसमें करना है, तो इसका मान हमें ज्ञात करना है। पहले एक्स का मान निकाल लेते हैं, ये हो जाएगा आपका दस एक्स प्लस के साठ प्लस के आठ एक्स माइनस के चौबीस इक्वल टू ये हो जाएगा पच्चीस एक्स माइनस के बीस। तो एक्स एक्स के पहले जोड़ लेते हैं, दस और आठ कितने हो जाएंगे अठारह एक्स प्लस साठ में से चालीस गए, साठ में से चौबीस गए तो कितने हो जाएंगे आपके, ये हो जाएंगे छः और ये कितना चार तीन छत्तीस, छत्तीस हो जाएंगे, चौबीस जाएंगे तो इसमें से, और ये हो जाएगा आपका पच्चीस एक्स माइनस के बीस। एक्स को इधर में ले आएंगे यानी ये हो जाएगा पच्चीस एक्स माइनस के अठारह एक्स, बीस को इधर में ले जाएंगे यानी छत्तीस प्लस के बीस, ये कितना हो जाएगा छः और तीन दो पाँच, छप्पन हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा आठ में से पच्चीस में से अठारह जाएंगे तो कितना हो जाएगा पाँच छः सात, यानी सात एक्स हो जाएगा। ये ये कितने बार जाएगा सात आठ छप्पन, यानी एक्स का मान हो जाएगा हमारा आठ। तो एक्स का मान इसमें रख देंगे, यानी पाँच इंटू आठ प्लस दो बट्टे छः, यानी आठ पाँच चालीस और दो बयालीस बट्टे छः, छः सत्ते बयालीस, यानी सात आंसर आएगा इसका। कितना आएगा, सात आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यावन दे रखा है हमें।
इक्यावन रेखा बच्चों की विचार प्रक्रिया के गणितीकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन से वांछनीय हैं? एक, दो, तीन, चार आपको ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से आपको नीचे भी चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर इक्यावन का, इक्यावन का कौन सा सही होगा? इक्यावन का ऑप्शन नंबर पहला ही सही होगा, यानी ए और बी दोनों सही है। ए दे रखा है प्रश्न का अर्थ स्पष्ट करके उसके हल की संभावनाओं को खोज कर बच्चे प्रश्न हल करने के कार्य को प्रारंभ करते हैं, ये सही हो जाएगा। और दूसरा हो जाएगा बच्चे अनुमान कनेक्शन बनाते हैं, करते हैं और अपने अनुमान को सही ठहराने के लिए तर्कगत अनुक्रमों के कथनों को तैयार करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर पहला ही सही हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बावन, बावन ने कहा है एक मशहूर गणितज्ञ जॉर्ज पोलया ने समस्या समाधान हेतु तो चार चरणों की एक प्रक्रिया दी है। निम्नलिखित में से कौन सा चरण पोलया के समस्या समाधान के चरणों में से नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी योजना की सुधारना, योजना को सुधारना। क्वेश्चन नंबर तिरपन, तिरपन में पूछा गया है एक यदि एक शिक्षक विद्यार्थियों को भिन्न की अवधारणा पढ़ाना चाहता है तो निम्नलिखित में से कौन सा उपागम अधिकतम अधिकतम प्रभावी होगा? चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का सही आंसर क्या होगा? तिरपन का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी दो वस्तुओं को तीन या तीन से अधिक विद्यार्थियों में वितरित करने की स्थिति उत्पन्न कर भिन्न को बढ़ाना। ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर चौवन, चौवन पूछा गया है एक अध्यापक अपने छात्रों की गणित की भ्रांतियों को दूर करने में कैसे सहायता कर सकता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांटना है। क्वेश्चन नंबर चौवन का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी विद्यार्थियों के कार्य का निरीक्षण करके और उसके उनसे बात करके उनकी अवधारणाओं की जानकारी का आकलन करके सुधारा जा सकता है। अगला क्वेश्चन नंबर पचपन, पचपन में पूछा गया है एक मिडिल विद्यालय की अध्यापिका कक्षा में पंद्रह टाइलें लगाती है और निम्नलिखित निर्देश देती है। इन पंद्रह टाइलों को सभी संभव आयताकार सारणियों में लगाइए। निम्नलिखित में से कौन सी संकल्पना इस गणित गतिविधि से पढ़ाई जा सकती है। ये आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको छांटना है। पचपन का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी क्षेत्र गुणनखंड परिमाप। अगला क्वेश्चन नंबर छप्पन, छप्पन में पूछा गया है, सुश्री सुपर्णा अपनी कक्षा में कुछ ठोस पदार्थ जैसे लकड़ी के घनों के गुट्टे, वर्गे, अर्धगोलों और गोले के आकारों की टाइलें लेकर आती है। उसने कक्षा में छात्रों में विभिन्न प्रश्न पूछे, जैसे कि तीन ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर क्या होगा? छप्पन का ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी समस्या, समस्या समाधान की स्थिति में त्रिविम तर्कणा, अनुमान लगाने और दृश्यीकरण का उपयोग करने की क्षमता। अगला क्वेश्चन नंबर सत्तावन देख लेते हैं। सत्तावन दे रखा, कक्षा आठ के छात्रों को आंकड़ों का प्रबंधन बढ़ाने पढ़ाने के लिए अध्यापक ने पास के गांव के परिवार की समाज समाज आर्थिक की स्थिति पर सर्वेक्षण के क्रियाकलाप का उपयोग किया। इस क्रियाकलाप का प्रयोजन है। ए बी सी दे रखे हैं, नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का सही आंसर क्या होगा? सत्तावन का ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी ए और सी सही होंगे इसमें। ए दे रखा है और सी दे रखा है। ए में कहा है कक्षा के अनुभवों का कक्षा से बाहर की असली दुनिया से संबंध स्थापित करना, और सी दे रखा है छात्रों को अवसर देना कि वे क्षेत्र में प्रत्यक्ष जानकारी एकत्रित कर सकें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, अट्ठावन है, कहा है कक्षा आठ के बच्चे को three x plus four x plus seven x हल करने के लिए कहा गया, तो उसने निम्नलिखित तरीके से हल किया। ये हल किया है, तो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको छांटना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का सही आंसर क्या होगा? अट्ठावन का सही आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी संकल्पनात्मक त्रुटि है इसमें। अगला क्वेश्चन नंबर उनसठ, उनसठ में पूछा गया है किसी भी केंद्र और किसी भी त्रिज्या के साथ एक वृत्त खींचा जा सकता है, यूक्लिड के अनुसार यह कथन है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको छांटना है। क्वेश्चन नंबर उनसठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी अभिग्रहित है। लास्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी में, विद्यार्थियों में गणित की चिंता पर अध्ययन यह दर्शाता है कि गणित की चिंता गणित में उच्च उपलब्धि वाले विद्यार्थियों में भी पाई जाती है। ऐसी विद्यार्थियों में गणित की चिंता को नजरअंदाज कर दिया जाता है क्योंकि चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। साठ का सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर साठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी ये विद्यार्थी परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करते हैं, अतः अध्यापक और माता-पिता संवेदनात्मक कारणों को न देखते हुए केवल उनका प्रदर्शन ही देखते हैं। इसका ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। साथियों, आज मैथ के यही इतने ही क्वेश्चन थे। आज इस वीडियो में हमने पूरे क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।